या पे पर वर कर सकते हैं, तो प्रॉब्लम्स जो सॉल्वत आपकरें हैं, वो अगर जैसे for example एक question को आप सॉल्व खर रहे हैं, या फिर अप अभी पढ़ाई करना है, प्रपरेशन कर रहे हैं, तो आप में अगर questions को आठक जाता है, नहीं कर पारें कॉंसेप्स या पॉपलेज नहीं आदा पारें तो उसको आप एक बार देखने हैं और अगर इसमें शोता है तो फिर से दुबारा से आपको तॉल करने बैट दाना चलिए कि अजमें मेरा आंसर कैसे कलत हो गया आपको ज़रूर मिश्किक है एक पूशन को आपको सी के पूर मेंटर को सब्सक्राइब करें तो उन सभी बच्चों के लिए तो उन सभी बच्चे जो की जैए मेंज का सेकेंड एटेम्ट दे दे वाले फर्स्ट एटेम्ट में अपते बात की ती काफी सारे चीज़ों पर लेकिन आज जो हम बात करने वाले वह एकदम न्यू हो नंबर कैसे आए और आपका जेए एडवांस के अगर आपको फर्स्ट एटेम्ट सटेस्फाइड आपके मार्क्स आए हुए तो जेएडवांस में अगर आप दादा तयारी फोकस कर रहे हैं तो मैं आपको उसमें कुछ डिफ्रेंसे भी बताऊंगी और कैसे आपको आगे क के लिए लमसम दो मिनिट्स का आपके पास समय रहता है आप उस दो मिनिट्स में अच्छा तो सॉल्व कर सकते हैं और अडवांस के लिए लमसम हर कोश्टन को आप तीन मिनिट्स दे सकते हैं conceptual होता है, precise होता है और आपका जो mains paper होता है उसमें आपका जो question रहते है थोड़े से advance के level के थोड़े से कम level का question आपसे पूछा जाता है, यह तो सभी को पता है तो mains crack कर लिए, cut off clear कर लिए तो हमें advance की तयारी करनी है और उन 15,000 बच्चों के अंदर आप मुझी rank लेके आनी, जिससे कि आपको IIT में selection मिल पाए, और J-Mains पे भी आपको इतनी अच्छी rank लेके आनी कि हमें top के NIT मिल सके तो बच्चों, जो हम बात कर रहे हैं इस बारे में, जो आपकी mains है वो आपको problem solving in a minimum time सिखाता है, और जो आपका advance है वो आपका conceptual base में रहता है आपके concepts कितने ज़्यादा clear है clarity है उनमें, तो उसके लिए आपको advance का paper को clear करना रहता है बात करें अगर हम practice के किसको कितने ज़्यादा practice में ध्यान देना है, तो mains हमारा practice base रहता है almost और जो advance हैता है, हमारा logic और idea generation के basis में आपके questions पूछे जाते हैं, ये काफी important और महत्वपून point है और जितने भी मैंने reviews लिये हैं, जब भी मैं exam center में जाके आपको reviews मैंने दिये होंगे बच्चों के तो पहले बात जो बच्चों ने कही होगी कि भाई formula बहुत अच्छे से याद करना at least हर week एक बार आपको सारे formula एक दिन के लिए रखने चाहिए और वो आपको सारे revise कर दिने चाहिए, इससे बहुत अच्छा score आपका increase हो सकता है, काफी सारी चीज़े हैं जो आप increment अपने marks में ला सकते हैं इस session के paper में और also in advance exam तो हम बात करें most questions जो होते हैं वो directly formula based रहते हैं तो आप इसको clear कर सकते हैं और mains में जो focus रहना चाहिए आपका accuracy level आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए accuracy level को अगर आपने अपने ठीक कर लिया तो आगे फिर then हम speed पे work कर सकते हैं तो problems जो solve आप करें concepts या formulas नहीं आदा पारें तो उसको आप एक बार देखके solve करने कोशिश करें सिर्फ answers को देखते हुए नहीं आपको question solve करना है आपको question लगातार जैसे आपने 10 questions महा कर लिए तो 10 questions को आपको पहले solve कर लेना है और उसके बाद आपको answers देखने हैं match करने है कि 3 to 4 methods को करके भी आप solve कर सकते हैं तो इसके लिए आपको वो सारे methods भी पता होने जरूरी इससे आपका concept clear होगा और जितने जादा आप concepts अपने clear करते रहोगे advance में उतने ही अच्छा आपका score आने वाला है और advance में अगर अच्छा score आ जाएगा तो CDC बात है आप IIT इस तक पहुत जाएंगे अराम से good accuracy and good speed will make your advance also clear ठीके बच्चों और solving ऐसे ही करनी है जैसा कि मैंने अभी आपको बताया है कि questions को लग जाना है ध्यान से अपने teacher से discuss करिये या फिर अपने किसी जो आपके friend में अगर आपको लगता है कि हाँ इस बंदे को बहुत अच्छे से आती है concepts clear रहे तो आप उससे भी पूछ सकते हैं कुछ भी ऐसा चीज नहीं है अपनी group study भी strong रखिए group study से बहुत effect पड़ता है अपनी कम्यों को आप देख सकते हो कि आप से क्या नहीं हो रहा है और उसके लिए आप teacher से संपर करिए अगर आप online live lectures किसी coaching institute से आप ले रहे हैं तो वहाँ पे भी सुविधा होती है कि आप teacher से अपना संपर करके उस question को solve out करें तो आप पूछने में जब भी आपको लगे कि पूछने के लिए तो प्लीज आप discuss कीजिए फ्रेंड से भी कर सकते हैं और teacher से भी कर सकते हैं उसमें कोई hesitation नहीं होना चाहिए बहुत hesitate करते हैं बच्चे questions पूछने के लिए तो ऐसा विलकुल भी नहीं होना चाहिए three times कम से कम एक question को solve करने कोशिश जरूर करिए अगर नहीं आपसे लग रहा है तो fourth time पे आप अपने teacher से discuss कर सकते हैं कि माम यह हमसे question नहीं लग रहा है ठीक है और बात करें exam के अलावा आपके जो routine है जो आपकी study का routine है वो आपका बहुत अच्छा होना चाहिए morning से लेकर night तक की जो आप sleep लेते हैं sleep में भी आपकी कम से कम 6 से 7 घंटे की sleep hours होने ज़र जरूरी है और self study कम से कम 4 to 5 hours आपकी self study रोज होना बहुत जरूरी है क्योंकि self study से ही आपको motivation मिलेगा exam में जब आप बैठेंगे तो आपको self study काफी ज़्यादा देखेंगे तो helpful रहेगी और coachings अगर आपने कोई join करी है आप lectures लेते हैं उसके apart भी 4 to 5 hour की मैं बात कर रही हूँ जो आपको अपनी studies में देना ही पड़ेगा अगर आपको crack करना है बहुत ज़्यादा time बचा नहीं है बहुत कम समय बचा हुआ है और इसको में utilize करना है बचो तो आपको जो भी हम counselling के वीडियोज देते हैं वो separate चीज़ है उसको आप देखते रहीएगा लेकिन जो मैं आज आपको tips बता रही हूँ इस वीडियो को पूरा end तक देखना बहुत ही important चीज़ है मैंने आज जो तरीका है questions का solve करने का जो pattern है study के time पे आपको कैसे उसको तयारी करने हूँ कि मैंने भी preparation की हुई है तो मैं आपको बहुत अच्छे से बता सकती हूँ कि कैसे आप prepare करें और कैसे आप questions को questions को solve करते हुए answers perfectly लेकि है accuracy मैं फिर कहूंगी बहुत जादा important matter करती है अभी मैंने कुछ दिन पहले एक बच्चे का phone आया उसने अपना result पेजा और उसने पूछा कि मैं मैंने तो इतने questions solve किये थे और मेरे इतने correct हैं उसने negative जो attempt कि उस पे ध्यानी नहीं दिया और वो negative को count ही नहीं कर रहे हैं तो negative कर लेते हैं इसके बाद अपने जेई मेंस के face 2 के अपरिल के कितने number पे कितनी percentile बनने वाली है ये भी बहुत important topic है बच्चों इसको आप ध्यान से सुनते रहेगा कितने percentile अगर बात करें 99 percentile की तो आपके लमसम 180 to 185 marks इसमें आने वाले हैं अब बात करें 98.9 percentile की तो 177 से 180 इसमें आपके marks रहने वाले हैं 98.8 percentile की बात करें तो इसमें आपके 174 से 170 के बीच में marks आने वाले हैं और 98.7 की बात करें 171 से 174 तक आपके number इसमें रहने वाले हैं तो हम बात करें 98.5 percentile की 168 to 170 नमबर आने वाले हैं और 98.3% तब आएगी जब आपके मार्क्स होंगे 163 से 168 तक के ठीके बच्छो 98% पे आपके 162 से 165 के बीच में मार्क्स रहेंगे और 98 वें 159 तो 167 मार्क्स अगर आते हैं तो आपकी 98% बन जाएगी आराम से 99.99% चाहिए तो 252,273 मार्क्स 252,272 के आसपास मार्क्स आपके होने जरूरी हैं 99.7% अगर आपको चाहिए तो 230 से 250 तक मार्क्स आपके होने जरूरी हैं और 99.8% अगर आपको चाहिए गाई तो 220 से 230 तक आपके मार्क्स आपके होने बहुत जरूरी हैं अब हम बात करें 99.7 के 215 से 220 मार्क्स आपके होने जरूरी है इसमें और 99.6 की बात करें तो 210 से 115 के बीच में मार्क्स रहेंगे आपके तो आपको इतनी परसेंटाइल आ जाएगी नेक्स से हम बात करें 99.5 परसेंटाइल की तो 205 तो 210 के बीच में आपके नंबर होने जरूरी है और 99.4 के बीच में 200 से 205 के बीच मार्क्स आने चाहिए और 99.3 परसेंटाइल है तो 195 से 200 तक आपके मार्क्स होने जरूरी है अगर हम बात करें 99.1 परसेंटाइल की 99.1 तो 185 तो 190 मार्क्स होने जरूरी है और 99 परसेंटाइल चाहिए तो आपको 180 तो 185 अभी मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि आपको इतने परसेंटाइल चाहिए रहेंगे तो बच्चों ये आपका रहा रैंक इसमें आप आप निकाल सकते हैं अराम से परसेंटाइल अगर पता चल गई और मार्क्स इतने आने वाले हैं तो आपको इसमें मेंस में आपके इतनी परसेंटाइल बन जाएगी तो phase 2 April का जो आपका mains का exam होने वाला है उसके लिए सबसे पहले हमारी team the Menta की तरफ से आपको very best of luck आप बहुत अच्छे से तयारी करें और अपने अच्छे marks लेके आएं जो आपका January attempt क्या था उससे better आपका ये attempt होना जरूरी है हम कोशिश लगातार करने हैं कि आपको जितनी भी हम help कर सकें आपको information दे सकें क्योंकि आपको help के भी बहुत जादा need पढ़ने वाली है आपकी mails और whatsapp के messages को हम लगातार देखते हैं और आपको answer करने की पूरी कोशिश करते हैं आप ऐसे ही Menta को subscribe करके रखना और जितने बच and see you soon with the next topic comment कर देना अगर आपको कोई ऐसा topic पे video चाहिए तो please do comment we will be making a short video और we will help you out in that topic thank you guys